हेलो दोस्तों, स्वागत है आपकी shweta ki deshi kitchen में। आज फिर से मैं आपके लिए एक अच्छा सा नाश्ता लेके आई हूँ, जो बहुत ही स्वाद का बनता है, बहुत ही घर के जो आपके बेसिक सामान होता है उन्हीं से बन जाता है। इसके लिए आपको ज़्यादा कोई सामग्री की रिक्वायरमेंट नहीं होती है और खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। आपको ये ऐसी रेसिपियाँ भी बहुत सारी आपको मेरे चैनल पे दिखेंगी। आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक एंड शेयर फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपको बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपी बताती हूँ। चलिए मैं इसकी आपको रेसिपी शेयर करती हूँ। सबसे पहले मैंने आटा को गूँथ लिया था। आटा में मैंने आपका, मैं इसमें आपको बता देती हूँ मैंने क्या क्या डाला हुआ है। मैंने इसमें दो कप मैदा लिया हुआ है और एक कप आटा लिया हुआ है। सूजी ली है आधा कप और उसमें मैंने एक कटोरी भर के जो हरी मेथी आती है बोली है उसको मैंने डाला है। हल्दी, नमक, मिर्ची ये डाला है और दो चम्मच मोहन लगाया है, जिससे ये हमारा अच्छा सा आटा एक गूँथ के तैयार हो गया है। आप इसको थोड़ा सा टाइट गूँथेगा जो जिसको हमें अच्छे से पापड़ी बनाने में आराम रहे। फिर मैंने इसको अच्छे दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ दिया था। अब मैं इसकी छोटी छोटी लोई बना रही हूँ। इसकी आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं, आपको कितनी साइज़ की बनानी है। मैं इसकी छोटी सी बना रही हूँ क्योंकि जितनी ही पतली मिलेगी उतनी ही ये टेस्टी बनेगी, मतलब खाने में करारी बनेगी। आप मोटा भी बेलना चाहें तो मोटा भी बेल सकते हैं बस, लेकिन ज़्यादा मोटा बेलेंगे तो वो फूलने लग जाएगी, क्योंकि हमें इसको फुलाना नहीं है। क्योंकि ये पापड़ी हम जो बना रहे हैं ये जैसे करारी होती है उसी तरीके से हमें बनाना है। एक फॉक की सहायता से मैंने इसको इसमें छोटे छोटे से होल कर दिए हैं जिससे कि ये फूल फूले ना। अगर आप चाहें तो विदाउट उसके भी डाल सकते हैं, उसमें ज़रूरी नहीं है कि इसको हमें लगाना ही पड़ेगा। और ये थोड़ा सा इसमें मेथी पड़ी है इसलिए ये थोड़ा सा चिपकता है, इसलिए सूखा आटा लगा के ही इसको बेलिएगा, क्योंकि विदाउट उसके बेलेंगे तो ये बेलन में और आपके चकलन में बार बार चिपकेगा। इसलिए मैं इसको मैं थोड़ा सा सूखा आटा डाल के बेल रही हूँ। इसी तरह से आप ये सारी जितनी भी मट्ठी हैं आप बेल लीजिएगा और बेल के इसको 10 से 15 मिनट के लिए हवा लगने के लिए छोड़ दीजिएगा, क्योंकि तभी ये थोड़ी सी सूख जाएँगी और जब सेकेंगे तो बहुत ही जल्दी से अच्छे से सेक के तैयार हो जाएँगी। देखिए मैंने ये सारी बेल ली थी अपनी। अब बेल के इसको रेस्ट के लिए भी मैंने पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दिया था। अब इसको मैं कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। अब मैं इसमें इनको फ्राई करूँगी। आप अपने अकॉर्डिंग इसको जितनी देर के लिए छोड़ना चाहें उतना छोड़ दीजिए। ये देखिए मेरी कढ़ाई में पता नहीं क्या हो गया, ये रेड रेड सा आ गया है। चलिए कोई नहीं, चलिए मैं इसको सेक के दिखाती हूँ। बहुत ही अच्छे से, बहुत ही टेस्टी ही लगती हैं खाने में। इसको आप कैसे भी खा सकते हैं, कोई आपके गेस्ट आ जाए तो नाश्ते के रूप में, स्नैक के रूप में भी दे सकते हैं।
आप इसको धीमी आंच पे ही सेकिएगा और इसको ना गोल्डन होने तक का सेकिएगा, क्योंकि जब तक ये गोल्डन नहीं होगी तब तक उतनी अच्छी नहीं बन के आएँगी। इसलिए इसको जब तक ये गोल्डन ना हो जाए तब तक आप इसको अलट पलट करके सेकते रहिएगा। देखिए कितनी अच्छी सी ये तैयार हो गई सिक्के। ये बहुत ही बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाली है और हेल्दी है। इसमें आप चाहें तो मैदा ना डाल के पूरा मैं आटे से भी बना सकते हैं। मैंने दोनों डाल के बनाई है, क्योंकि उसमें मैदे का थोड़ा सा स्वाद आता है तो मट्ठियाँ और अच्छी लगने लग जाती है। अगर आप मैदा नहीं खाना चाहते हैं तो आप आटा और सूजी डाल के बना लीजिए, उससे भी बहुत अच्छी बनती हैं। मैं इनको सारे को इसी तरह से सबको सेक लूँगी और सेक के आप इसको किसी भी जार में अगर रखते हैं तो थोड़ा ठंडा होने के बाद ही रखिएगा, नहीं तो अगर आप गरम गरम रख देंगे तो ये सॉफ्ट हो जाएँगी, मुलायम हो जाएँगी, फिर वो खाने में अच्छी नहीं लगेंगी। इसको सारी सेकने के बाद 10 से 15 मिनट के लिए हवा लगने के लिए भी छोड़ देना, जिससे कि ये बहुत अच्छे टेस्ट में आ जाए। ये देखिए एक आपका नया नाश्ता तैयार हो गया है। आपको अभी मेरे चैनल पे और भी ऐसी छोटी छोटी चीज़ें, नए नए नाश्ते जो मैं घर में अपने लिए बनाती हूँ, कोई ऐसा नहीं कि मैं दिखावे के लिए कुछ करती हूँ, जो हम लोग खाते हैं उसी को मैं आपको शेयर करती हूँ, क्योंकि ऐसी ही यूनिक चीज़ें जो आप जल्दी बना सकते हैं, कोई आ गया और आपके पास कुछ नहीं कि बनाना है तो उसके लिए भी आपके पास ऐसी रेसिपियाँ जो हम फटाफट बना सकते हैं। देखिए मेरी ये बहुत अच्छे से तैयार हो गई हैं, ये बहुत ही स्वाद लगती है। आप चाय के साथ खा सकते हैं या कोई गेस्ट आ जाएं तो उनको भी सर्व कर सकते हैं। आप कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो इनको पैक करके ले जाइए, ख़राब नहीं होती हैं। आप कम से कम एक से दो महीने तक भी इनको रख लेंगे तभी भी ये ख़राब नहीं होगी। बहुत ही अच्छे स्वाद की बनती हैं। और जो मैंने मेथी डाली थी वो हरी मेथी डाली थी, तो आप इसको हरी मेथी के थ्रू बनाइए, कस्तूरी मेथी भी डलती है लेकिन हरी डालिए। आगे और मैं रेसिपी।